लास्ट में हम कवर करेंगे नियो cerebellum ओके तो नियो cerebellum को सेरेब्रो cerebellum भी बोलते हैं, क्योंकि नियो मतलब नया वाला और नया क्या है? सेरेब्रल कॉर्टेक्स तो नियो cerebellum को नियो cerebellum को सेरेब्रो cerebellum भी बोलते हैं। सेरेब्रो मतलब सेरेब्रल कॉर्टेक्स एंड cerebellum मतलब अपना cerebellum वाला पार्ट। तो ये आपका है मेनली नियो cerebellum या सेरेब्रो cerebellum ओके ये वाला पार्ट जिसको लेटरल जोन ऑफ हेमिस्फीयर भी बोलते हैं, ठीक है। तो सेरेब्रो cerebellum का क्या फंक्शन है? लेटरल जोन है, नियो cerebellum है, कॉर्टेक्स के साथ हो रहा है। तो कॉर्टेक्स के साथ इसका एक ही काम होगा कि ये प्लानिंग एंड प्रोग्रामिंग में प्रोग्रामिंग में हेल्प करेगा, ओके। तो ये प्लानिंग और प्रोग्रामिंग जो भी करना है ये आपको नियो cerebellum सेरेब्रो cerebellum करके दिखा। लेकिन फिर कॉर्टेक्स तो प्लान तो करता ही है ना, तो कॉर्टेक्स भी प्लान करता है, तो क्या डिफरेंस है सेरेब्रो cerebellum में, वो हम देखते हैं। ओके, तो मान लो यहाँ पे आपका cerebellum है, ये आपका कॉर्टेक्स है, ये सब में क्या है, तो मान लो जो भी आप अभी एक्टिविटी कर रहे हो, ओके, वो एक्टिविटी के लिए कमांड भेजता है cerebellum, अरे sorry cerebral cortex, motor cortex. तो जो भी आप कर रहे हो तो ये कमांड भेजने में मान लो फ्यू मिली सेकेंड लगती है, तो जो भी आप कर रहे हो उससे few milli second before command जाएगा सेरेब्रल कॉर्टेक्स। तो सेरेब्रल कॉर्टेक्स से कमांड आया, फ्यू मिली सेकेंड के बाद स्पाइनल कॉर्ड में कमांड मिला और आपने परफॉर्म करना स्टार्ट कर दिया। ये नॉर्मली होता है। लेकिन जब आप रैपिड एक्टिविटी करते हो तो रैपिड एक्टिविटी में क्या होता है कि ये कमांड भेजा, बाद में तुरंत दूसरा कमांड भेजना है, तो फिर बहुत देर लग जाती है, हमने देखा वैसे ही। तो रैपिड एक्टिविटी में इसने कमांड भेजा, विद इन फ्यू मिली सेकेंड के बाद आपने एग्जीक्यूट किया, लेकिन उसके बाद जो होने वाला है वो कमांड पहले से ही cerebellum बना के देता है। तो अभी जो हो, पहले ये कमांड भेज, तो सबसे पहले कमांड ये बनाता है, बाद में यहाँ पे और बाद में यहाँ पे जा रहा है, ठीक है, क्लियर। मान लो हम एक दो तीन के हिसाब से हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे, तो मान लो तीन सेकंड पे आप कुछ काम कर रहे हो, तो कॉर्टेक्स दो सेकंड पे कमांड भेजेगा और उसका प्री प्लान कर देगा ये एक सेकंड पे, ओके। तो एक सेकंड पे इसने बोल दिया, दो सेकंड पे इसने बोला और तीन सेकंड पे आपने किया, ओके। तो जो भी इमेजिनरी एक्शन है कि आप फ्यू मिली सेकेंड्स के बाद आप कहाँ पे होने वाले हो, उसका जो इमेजिनरी एक्शन है वो इमेजिनरी कॉपी ये cerebellum यहाँ को भेजता है और वो इमेजिनरी कॉपी के हिसाब से सेरेब्रल कॉर्टेक्स इमीडिएट कमांड भेजता है। ये मैंने टिपिकली आपको वेस्टिबुलर cerebellum में समझाया था कि वो डायरेक्शन और रेट से कैलकुलेट करता है रैपिड मूवमेंट, लेकिन प्लानिंग और प्रोग्रामिंग में पहले से ही प्लानिंग और प्रोग्रामिंग नियो cerebellum करता है। नियो cerebellum पहले से ही एक कॉपी बना के तैयार करके रखता है, इसको बोलते हैं मोटर इमेजिनरी कॉपी। अगर आप गाइडलाइन में से पढ़ रहे हो तो एक की लाइन आएगी आपके लिए, motor imaginary copy. Motor imaginary copy बन जाती है यहाँ पे, Tenth second before, keyword है टेंथ सेकंड बिफोर। तो एक सेकंड के दस सेकंड, एक सेकंड का दसवें भाग से पहले यहाँ पे कॉपी बन गई है, ये कॉपी यहाँ पे पहुँचती है, ये कॉपी के हिसाब से ये कमांड देता है और थोड़ी फ्यू मिली सेकंड के बाद आपका कमांड एग्जीक्यूशन होना स्टार्ट हो जाता है। क्लियर? तो नियो cerebellum का मेन कनेक्शन सेरेबेलर कॉर्टेक्स के पास है और बोथ वे ट्रैफिक है। ये कमांड भेजता है यहाँ पे, ये कमांड भेजता है यहाँ पे, और दोनों एक दूसरे के साथ बायलेटरल ट्रैफिक से फाइनल कुछ डिसीजन लेते हैं और कुछ एग्जीक्यूशन देखने मिलता है। इसको बोलते हैं motor imaginary copy formation. Okay, तो I hope you understand this. Cerebro cerebellum क्या है? Receive all this input from a motor cortex. तो ब्रेन से कमांड मिला इसको, motor cortex adjacent to the pre motor and somatosensory cortex of the brain. तो कहाँ से कमांड आता है? मोटर कॉर्टेक्स से भी आता है, फिर प्री मोटर एरिया भी प्लानिंग और प्रोग्रामिंग का रोल है, एंड सोमेटोसेंसरी एरिया से भी कमांड आता है। हर जगह से इसको कमांड मिलता है। Transmit this information back to the brain. तो बायलेटरल ट्रैफिक हो गया, ब्रेन से भी कमांड मिला कि हमारा ये प्लान है, ब्रेन बोलता है, और ये कैलकुलेट करके वो भेजता है कि आप ऐसे एग्जीक्यूट करना स्टार्ट कर दो। और जैसे जैसे फिर ब्रेन अपना काम करना चालू रखता है तो ये मोटर इमेजिनरी कॉपी भेजता रहता है। तो function in a feedback manner which all the cortical sensory motor system to plan sequential body and limb movement, planning these as much as tenth second in advance. जैसे मैंने बोला दस सेकंड पहले ही, दस सेकंड नहीं सॉरी सेकंड के दसवें भाग पहले ही, टेंथ सेकंड एडवांस में ये प्लान कर रहता है, तो इसको बोलते हैं motor imaginary copy and actual movements. तो एक्चुअल मूवमेंट्स के टेंथ सेकंड बिफोर, जिसको बोलते हैं मोटर इमेजिनरी कॉपी, या ये वर्ड भी यूज कर सकते हो, mental rehearsal of complex motor action. तो ब्रेन में ही रिहर्सल करना है कि आपको ऐसे दौड़ना है, ऐसे ही ये ब्रेन में हो जाता है। ये मेनली रिहर्सल आपको सेरेब्रो cerebellum neo cerebellum करके देता है। Okay, so based on a cerebral intent and external condition, the cerebellum tracks and modifies the millisecond to millisecond muscle contraction to produce a smooth reproducible movements. Clear? And ये main connection of a, okay, main connection हम कनेक्शन में देखेंगे, मैंने जो चला है वैसे ही याद रखना, ये पार्ट कनेक्शन होगा ब्रेन के साथ। Okay, cortico ponto cerebral different different tracts आएँगे, पर अभी आप समझ लो बायलेटरल ट्रैफिक है, ब्रेन के साथ भी कनेक्टेड है, ब्रेन से यहाँ पर भी कनेक्टेड है, अल्टीमेटली आपको प्लानिंग एंड प्रोग्रामिंग करके देता है।
So this is the function of neocerebellum. Last में पूरा फंक्शन रिवाइज रैपिडली कर दे तो control of voluntary movement, comparator servo mechanism. तो इसमें फिर स्पेसिफिक दो गाइडलाइन में दिए हैं आपके नियो cerebellum में। एक तो समझ में आ गया प्लानिंग एंड प्रोग्रामिंग, बाद में इन्होंने दिया है एक होता है सिक्वेंशियल मूवमेंट। तो ये सिक्वेंशियल मूवमेंट में भी हेल्प करता है and timing of the movement. दो वर्ड क्या है, एक तो टाइमिंग ऑफ द मूवमेंट कि कितने टाइम के बाद मूवमेंट स्टॉप करनी है और कितने टाइम के बाद मूवमेंट स्टार्ट करनी है। तो टाइमिंग ऑफ द मूवमेंट में इसका रोल है एंड सीक्वेंस ऑफ मूवमेंट का रोल है ये सेरेब्रो cerebellum में। अगर ये नहीं होता तो क्या लिखा है टिपिकली, आपकी मूवमेंट स्टार्ट बहुत धीरे से होगी, एग्जीक्यूट भी धीरे धीरे होगी और बंद भी बहुत धीरे से होगी। क्लियर? इसका मतलब कैसे कि आप समझ लो कि ये मूवमेंट अभी मैं दिखा रहा हूं यहाँ पे, उसकी जगह मूवमेंट देर से स्टार्ट होगी और बाद में देर से एंड होगी। क्लियर? इस तरह का टिपिकली फंक्शन होगा। Movement starts very slowly, inertia की तरह, जैसे इनर्शिया बहुत हाई होगा होगा अपने सिंपल मसल लीवर में देखा होगा उसी तरह इनर्शिया हाई है वैसी एक्शन देखने मिलेगी। मूवमेंट स्टार्ट ही बहुत धीरे देर, देर से होगी because of high inertia, movement slowly देखने मिलेगी एंड मूवमेंट स्टॉप करने में भी बहुत देर लगेगी because of high inertia. Okay, तो क्या फंक्शन आएगा? Control of a voluntary movement, act as a comparator servo mechanism, cerebellar receive, ये हमने देखा। प्लान क्या है, intended plan of a movement, direct information from a motor cortex and what actual movement result feedback properly. These two are compared and error is calculated and the corrective signal goes to the motor cortex via thalamus and ये कंट्रोल करता है। ठीक है, बाद में function of cerebellum, planning of movements, then timing and sequence of a movement. तो planning of movements and timing and sequence, ये दो जो है ये आपको नियो cerebellum में अच्छे से लिखनी है। टाइमिंग एंड सीक्वेंस में आपको कैसे एलोबरेट करना है, प्रिसाइज टाइम पे स्टार्ट भी होता है, प्रिसाइज टाइम पे एंड भी होता है। टिपिकली जैसे नाइन टू फाइव का आपका वर्क है कॉलेज का, तो नाइन टाइम पे शार्पली आ ही जाएगा, फाइव ओ क्लॉक पे निकल भी जाएगा अगर cerebellum इंटैक्ट है तो। Neo cerebellum, neo cerebellum intact नहीं है तो टिपिकली क्या होता है, नौ की जगह साढ़े नौ पे आता है, फिर साढ़े नौ से पाँच बजे तक में काम भी ढंग से नहीं करता, फिर इतना लेजी है कि ऐसा नहीं घर जाने में अच्छे से भाग जाएगा, घर भी पाँच की जगह साढ़े पाँच छः बजे जाएगा, तो हर जगह पे लेजीनेस, ऐसा नहीं है। अदरवाइज टिपिकल आप किसी को देखोगे आ, घर पे तो अच्छे से काम करते हैं लेकिन वर्किंग प्लेस पे ही आलसी बन जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। cerebellum डैमेज मतलब पर्सन आलसी दिखेगा हर जगह पे, ठीक है। तो स्टार्ट भी देर से और स्टॉप भी देर से और मूवमेंट भी वेरी स्लो, इसको बोलते हैं टाइमिंग एंड सीक्वेंस भी खराब हो जाएगा तो प्लानिंग भी खराब होगा। तो planning and timing and sequence of the movement is the function of mainly neocerebellum. They are able to do by a bilateral connection with the cortex, and if they are not present, movement start very delayed, movement execute very slowly and movement stop also very delayed. That is the function of cerebellum. और वो नहीं होगा तो फिर ओवरशूट होगा, इंटेंशन ट्रेमर आएगा, ये सारी चीज़ें होगी। बाद में ये सब हमने देखा other part of the function में, जैसे particularly during a rapid movement such as walking, running from the peripheral feedback, ये सब हमने देख चुके हैं। ओके, ये बायलेटरल कनेक्शन दिखा है cerebellum का मोटर कॉर्टेक्स, फिर मोटर कॉर्टेक्स मसल, ये सब हमने ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, ठीक है। और ये मैंने दिखा है ओवरशूट बालिस्टिक, बहुत सारी बुक में नियो cerebellum भी लिखा है, लेकिन गाइटन में हम कहाँ पे कवर कर चुके हैं इसको, स्पाइनो cerebellum, ठीक है। तो गाइटन में स्पाइनो cerebellum में ये सब नहीं आ रहा, गाइटन में स्पाइनो cerebellum में आपको दो ही वर्ड आ रहे हैं, planning of the movements and timing and sequence of the movement. तो नियो cerebellum में प्लानिंग एंड प्रोग्रामिंग तो आना ही आना चाहिए, that gives you 50% mark, and timing and scaling and sequencing का मूवमेंट आ रहा है तो हायर मार्क्स मिलेंगे, लेकिन planning and programming most time भी फॉर नियो cerebellum, बाकी सब फिर ओवरलैप थोड़ा बहुत होगा तो चलेगा। तो ये सब हमने देख लिया नियो cerebellum. अब हम देखेंगे आगे cerebellum अगर डैमेज होगा तो क्या होगा। Again planning of movements mainly perform by lateral zone, sequence and timing, ये दो चीजें मैंने बोली वही sequence and timing. Lateral zone communicate with the pre motor area, sensory cortex and basal ganglia to receive the plan. Next sequential movement is plan, predicting the timing of each movement. तो सीक्वेंस एंड प्लानिंग याद रख लेना। और मैंने बोला तीन चीजें याद रखना, जो एग्जीक्यूट हो रहा है वो मान लो तीन सेकंड पे है तो कॉर्टेक्स भेजेगा दो सेकंड पे कमांड और cerebellum करेगा एक सेकंड में, वो मोटर इमेजिनरी कॉपी, ये कीवर्ड आ गया तो भी full marks for neo cerebellum. तो planning, motor imaginary copy, tenth second advance command कर देता है, ये सब लिख देना। अभी जो डैमेज पार्ट है cerebellum के डैमेज से क्या होगा, सेरेबेलर लेशन करके शॉर्ट नोट आती है, सेरेबेलर डैमेज और फिर एटेक्सिया, ये सारे cerebellum का फीचर्स आएंगे, सेरेबेलर साइंस भी बोलते हैं, तो ये सब हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। ओके, तो आई होप यू अंडरस्टैंड.